Welcome friend, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Exam तक में। दोस्तों, अगर आप भी सेकंड ईयर का Exam देने वाले हैं आईटीआई का, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आज के वीडियो में बात करने वाले हैं ITI electrician trade के सेकंड ईयर के क्वेश्चन पेपर की। यह पेपर 1 अप्रैल 2021 को फर्स्ट पाली का ये क्वेश्चन पेपर है। तो आज के वीडियो में इन्हीं जो है सभी ट्रेड थ्योरी के जो है क्वेश्चन को देखेंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, नैंड तथा नॉर लॉजिक गेट संयुक्त रूप से हैं। तो नैंड और नॉर गेट जो है ये यूनिवर्सल लॉजिक गेट होते हैं। राइट आंसर इसका था ऑप्शन नंबर सेकंड नंबर का। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, स्थिर वोल्टेज बैटरी चार्जिंग विधि के लिए कौन सा जनित्र जो है उपयुक्त होता है? तो बैटरी चार्जिंग के लिए किस जनित्र का यूज किया जाता है? तो यहाँ पर जो है शंट जनित्र का यूज किया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर फोर नंबर का। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, किसी डीसी जनित्र के असंतृप्त पोल पर आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होगा। तो करेक्ट आंसर इसका है क्रॉस चुंबकन। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौथा यहाँ पर पूछा गया है, पावर और कंट्रोल वायरिंग वायरिंग्स अलग-अलग रेसवेज में क्यों चलते हैं? पावर और कंट्रोल वाइज वायरिंग्स जो है अलग-अलग रेस में क्यों चलते हैं? जिसका राइट आंसर है रेडियो हस्तक्षेप को कम करने के लिए इसको यहाँ पर चलाया जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, डीसी मोटर में बलाघूर्ण के समानुपाती कौन सा है? डीसी मोटर के बलाघूर्ण के जो है समानुपाती पूछा गया है। तो करेक्ट आंसर इसका था आर्मेचर करंट के जो है समानुपाती होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छठा क्या बोला गया है, पूछा गया है डीसी जनरेटर के समांतर बनाने की शर्त क्या है? डीसी जनरेटर को समांतर बनाने की शर्त जो है क्या होती है? तो करेक्ट आंसर है ध्रुवता और आउटपुट वोल्टेज जो है यहाँ पर समान नहीं, समान होना चाहिए। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन पूछा गया, चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति की इकाई क्या है? चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति की इकाई यहाँ पर पूछा गया है, तो एम्पियर घूर्णन बटे मीटर इसका इकाई होती है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड नंबर का। अगला है, 50 हर्ट्ज की आवृत्ति के लिए समय अवधि होती है। 50 हर्ट्ज की आवृत्ति के लिए जो है समय अवधि पूछी गई है, तो करेक्ट आंसर है 20 मिली सेकंड।
क्वेश्चन नंबर नाइन पूछा गया है, निम्न में से कौन सा का, कम रखाव रख रखाव वाली मोटर होती है? किस मोटर को जो है सबसे कम रख रखाव की ज़रूरत पड़ती है? तो यहाँ पर है correct answer DC series motor. DC जो है श्रेणी मोटर, डीसी सीरीज मोटर इसका राइट आंसर है। कौन सा नियम डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा को बताता है? कौन सा नियम जो है डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा को बताता है? तो ये किसका नियम है? फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का ये नियम है। तो राइट आंसर है इसका फोर नंबर का। अगला क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ग्यारह, चुंबक के दो ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? चुंबक के दो ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? तो इसे चुंबकीय अक्ष कहा जाता है, द मैग्नेटिक एक्सिस इसे कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बारह पूछा गया है, एस सी आर की प्रारूपी स्विचन आवृत्ति जो है कितनी होती है? एस सी आर की प्रारूप प्रारूपी स्विचन आवृत्ति जो है कितनी होती है? तो ये 500 हर्ट्ज होती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तेरह नंबर पूछा गया है, निम्न में से कौन सा मोटर नियत गति पर चलता है और जो भार स्थितियों पर निर्भर नहीं करता, यानी कि जो लोड पर जो है निर्भर नहीं करता है। कांस्टेंट स्पीड पर चलने वाली मोटर यहाँ पर पूछी गई है, तो ये है सिंक्रोनस मोटर, तुल्यकालिक मोटर जिसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौदह पूछा गया है, अधिप्लव मार्ग विद्युत संयंत्रों में पाए जाते हैं। तो ये कहाँ पर पाए जाते हैं? जल विद्युत, जल विद्युत में हाइड्रो इलेक्ट्रिक में इसका यूज किया जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड नंबर का। अगला क्वेश्चन है, प्रखाचों की कुल संख्या और ध्रुवों की कुल संख्या के अनुपात को जो है क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं पोल पिच। पोल पिच जो है किसे कहते हैं? खांचों की संख्या बटे ध्रुवों की संख्या जो है को क्या कहते हैं? पोल पिच कहा जाता है। निम्न में से कौन लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है? कौन जो है लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं है? तो यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर था प्लेटिनम। प्लेटिनम जो है लौह चुंबकीय पदार्थ नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, पवन टरबाइन द्वारा उत्पन्न विद्युत शक्ति की प्रकृति होती है। पवन टरबाइन प्रणाली द्वारा उत्पन्न विद्युत शक्ति की शक्ति किस प्रकृति की होती है? तो करेक्ट आंसर है एसी प्रकृति की होती है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड नंबर का। अठारह नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से किस उपकरण में द्विदिशी विद्युत धारा क्षमता होती है? तो ये कौन सा है? आर सी टी है, आर सी टी।
एक डीसी शंट जनरेटर कैसा होता है? एक डीसी शंट जनरेटर जो है कैसा होता है? तो ये सेल्फ स्टार्टेड जनरेटर होता है, यानी कि इसको जो है सेल्फ स्टार्ट किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के डायोड के लिए उत्क्रम पुनर्प्राप्ति समय जो है न्यूनतम होता है? तो ये कौन सा डायोड होता है? शॉट्की डायोड होता है। ये राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर फर्स्ट नंबर का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या एक ट्रांजिस्टर नहीं है? तो ट्रांजिस्टर का प्रकार यहाँ पर कौन सा नहीं है? तो करेक्ट आंसर है ट्रैक, राइट आंसर है ट्रैक। अगला क्वेश्चन है, कौन सा डिजिटल गेट गुणन प्रचालन निष्पादित करता है? कौन सा डिजिटल गेट है जो गुणन प्रचालन निष्पादित करता है? तो ये है एंड गेट। अगला है, डीसी मशीनों में यांत्रिक दिष्टकारी को किस नाम से जाना जाता है? डीसी मशीनों में यांत्रिक दिष्टकारी को, रेक्टिफायर को किस नाम से जानते हैं? तो ये कम्यूटेटर या ब्रश सिस्टम के नाम से जानते हैं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर सेकंड। सबसे महंगी वायरिंग प्रणाली कौन सी है? तो सबसे महंगी वायरिंग प्रणाली कौन सी है? कंड्यूट वायरिंग होती है, कंड्यूट वायरिंग करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एक हेलोजन लैंप का जीवन काल यहाँ पर कितना होता है? एक हेलोजन लैंप का जीवन काल पूछा गया है, तो ये 500 से 800 घंटे तक होता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर थर्ड नंबर का। तो यहाँ पर जो है आज के वीडियो में 25 क्वेश्चन बता चुके हैं, बाकी जो है भी यहाँ पर 15 क्वेश्चन है जिसमें कि आपको यहाँ पर कुछ इमेज के भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो उनको जो है अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो अगर आपका भी Exam है तो इस वीडियो को लाइक करिए, साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कई सारे पेपर का लिंक दिया गया है, तो आप जो है उसे भी देखिए और प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करिए। सेकंड ईयर का अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है, वहाँ पर जो है सेकंड ईयर के सभी जो है पेपर आपको मिल जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.